लोटस आयरवेदा इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं उद्पल जौधरी आज हम बात करेंगे अच्छी और घहरी नीद के लिए रोज रात में पिए यह पांस तरीकी चाय रात बर सुएंगे स्वकून से तो आए शुरू करते हैं आज का वीडियो लेकिन उससे पहले चैनल आपने अभी तक सब्क्राइब नहीं कहें तो चैनल सब्क्राइब कर लें बेल आइकोन की घंटी बजा दें जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिलें तो आए शुरू करते हैं आधिक तर लोग चाय पीना पसंद करते हैं साथ ही लोग नीद भागाने के लिए भी चाय पीते हैं लेकिन कि आप जानते हैं कि कई तरह की चाय पीने से घरी नीद आने में मदद मिलती हैं कई बार बेट पर लेट जाने के बाद भी बैक्ती करवट पदलता रहता है और नीद नहीं आती है नीद नहीं आने की बज़े से चिर्चलापन तनाओ डायबिटीज और हाई ब्लेट प्रिसर जैसी बीमारिया हो सकती हैं बहुत से लोग नीद नहीं आने की समस्या को दूर करने के लिए कई तरह की दबाईयों का सेवन शुरू का देते हैं यह दबाईयां शरीर के नुक् ही चाए बना कर पी जा सकती है इक नीद लाने में मदद करने के सास् genome को हिल्दी तो पहली चाइए असुगंदा की हैं है असुगंदा को कि जिंसंग के रूप में जाना जाता है असुगंदा चाए का सेवन साूं को किया सकता है थाक तंत्र काउं को सांत करती हैं मास पेशियों को तनाव मुक्त करती हैं और मस्तिक को आराम देती हैं जिससे नीद आती है इस चाय को पीने से घराप कोलस्टोल कम होता है और पाचन तंत्र भी मजबूत होता है दूसरे चाहे हैं कैमोमाइल चाय गहरी नीद के लिए कैमोमाइल चाय का सेबन भी किया जा सकता है ये चाय पीने से सरीर का दर्द कम होता है और गहरी नीद आने में मदद मिलती है इस चाय को पीने से मासिक धर्व में होने वाली एटन, अपच, मितली और पेट फुलनी की समस्य से भी रहात मिलेगी ब्लू टी, ब्लू टी जिसे नीली चाय या बटरफलाई चाय भी कहा जाता है ये चाय पीने से सरदर्द कम होता है और मस्तिक को आराम मिलता है ये चाय पीने से थकान कम होने के साथ एकागरता बढ़ती है चाहे बजन को कम करने के साथ हर्ट को भी हेल्दी रखती है अगली चाहीं लेमेंडर चाहे छरी लेमेंडर चाहे तंस्क्राइब करने और भेतर नीद दाने में मदद करती है एई चाएंटi ocksåident से भरपूर होती है और इमिनिटी को मजबूत करती है इस चाए को स्यों से मांसिकत तौर पर depths मिलती है और गहरी नीज आती है कि अगली द्रह्सוावाइब यह ब्रह्मी ज्वाय रेमि चाए सरीर के लिए बहुत हिल्दी होती है ये चाय पीने से आपकी मेमोरी तेज होती है साथ ही सरीर का तनौह भी कम होता है ये चाय अच्छी नीन लाने के साथ गटिया में होने वाले दर्थ से भी रहात देती है ब्रहमी चाय पीने से अस्तमा की समस्या भी कम होती है तो यह था हमारा आज का बेसिस वीडियो आपके के लिए अच्छी नीन आने के लिए आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं हमें आपके कमेंट का इंतिजार रहेगा धन्रवाद